गुड मॉर्निंग बच्चों। संख्या पद्धति हम चैप्टर कर रहे हैं, चैप्टर वन। इसके हम 1.5 एक्सरसाइज पे हैं। इससे पहले कि मैं करवा चुकी हूँ सब, और उम्मीद है आपने सारा कर भी लिया होगा काम फेयर कॉपी में। आज हम इसका क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। संख्या रेखा पर अंडर रूट 9.3 को निरूपित कीजिए। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये एक। एक्सरसाइज 1.5, ये क्वेश्चन नंबर फोर, संख्या रेखा पर under root three nine point three को निरूपित कीजिए। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये एक। स्केल लेते हैं हम इसके लिए। स्केल से हम जीरो से नाइन पॉइंट थ्री तक एक लाइन ड्रॉ करेंगे। एक डॉट हमने 9.3 पे लगा लिया यहाँ पे, और एक डॉट लगा दिया हमने जीरो पे। सिंगल लाइन खींचोगे, ठीक है। इस बिंदु का नाम रखा है ए, आपकी पेंसिल शॉर्प होनी चाहिए। इस बिंदु का नाम ए है और इस बिंदु का नाम बी है। अब हम इसके आगे एक सेंटीमीटर और ड्रॉ करेंगे। यहाँ से एक सेंटीमीटर, ए बी तो हो गई 9.3। इसके आगे हम एक सेंटीमीटर और ड्रॉ करेंगे, तो ये एक सेंटीमीटर ये हो गया, जीरो से एक तक एक सेंटीमीटर हो गया। अब टोटल कितनी हो गई यहाँ से यहाँ तक की, 10.3 हो गई यहाँ से यहाँ तक पूरी। और इस बिंदु का नाम रख दिया सी, ये वन है। तो यहाँ से ए से सी तक पूरा हो गया 10.3 तक। अब इसके बाद हमें ए सी, इसका हमें मिड पॉइंट निकालना है, मध्य बिंदु निकालना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, एक कंपास लेंगे, उसमें आधे से ज़्यादा दूरी भरेंगे। एक चाप ऊपर लगाई, एक चाप नीचे लगाई, एक चाप हमने नीचे लगा दी इधर। आपको दोनों नहीं दिख रही हैं, अभी दूसरी दिखाऊंगी। जितनी ऊपर लगाई चाप उतनी नीचे। अब सी से उतनी ही दूरी जितनी इधर से हमने लगाई थी दूरी, यहाँ से नीचे भी उतनी ही चाप लगानी है। ऐसे ही सी से, सी से ये लगी चाप और ऐसे ही नीचे चाप लग जाएगी। देखो ऊपर ये जो है चाप यहाँ पे कट कर रही है। अब यही चाप मैंने आपको बताया नीचे भी लगाई मैंने, ये अब दिखेगी आपको, ये नीचे हमने लगा दी। इन बिंदुओं का नाम रख दिया हमने पी और क्यू।
ठीक है, अब हम क्या करेंगे, पी और क्यू को मिलाएंगे। पी और क्यू को मिलाएंगे, उससे हमें मध्य बिंदु मिल जाएगा। ये आपने सिक्स क्लास में सीखा हुआ है। लेकिन लाइन जो बनेगी वो डॉट डॉट में बनेगी। मेन यहाँ पे एक लाइन आनी चाहिए जो मेन लाइन है, जो ए बी सी वाली लाइन है उस पर एक आना चाहिए कट जरूर। बाकी दूर दूर हम डैश डैश में देखो लाइन मैंने खींच दी, ये आ गई हमारे पास। इस बिंदु का नाम हमने रख दिया ओ, इस बिंदु का नाम रखा हमने ओ। अब ओ ए को त्रिज्या मानकर, ये ओ ए इतना प्रकार खोलेंगे हम, ओ ए, इसको त्रिज्या मान के एक हम सेमी सर्कल खींच लेंगे। ए ये हो गया सेमी सर्कल, यहाँ से सी पे आया और यहाँ से ये आ गया। एक हमने सेमी सर्कल मतलब अर्धवृत्त हमने खींच लिया। ठीक है, अब इसके बाद ये जो बी बिंदु है, बी बिंदु पे 90 डिग्री का एक कोण बनाएंगे। 90 डिग्री का कोण बनाने के लिए हम पहले ये चाप एक लगाते हैं। जितनी हमने प्रकार खोली थी उसी पे ये आपने सीख रखा है सिक्स क्लास में 90 डिग्री का कोण। ये दोनों आपकी चाप यहाँ काट रही हैं इस जगह पे देखो। अब यहाँ से बी से बी पे बनाया नब्बे डिग्री का, और जहाँ दोनों चाप कट कर रही हैं उसको आर बिंदु बोल देंगे। अब पी आर को मिला, बी आर को मिलाना हमने, बी आर को जो मिलाएंगे हम, देखो यहाँ से यहाँ तक की डार्क लाइन खींच देना, यहाँ से यहाँ तक की डार्क, जब सर्कल के अंदर अंदर, ऊपर चाहे खींचो या ना खींचो कोई बात नहीं, ऊपर चाहे हल्का सा डॉट डॉट में बना दो आप, ऊपर डॉट डॉट बना दो। मेन हमें ये बिंदु मिलना है डी। अब बी डी के को त्रिज्या मानो, बी डी को त्रिज्या मान के हम यहाँ पे एक चाप लगा देंगे। इस बिंदु का नाम रखा ए। अब ये जो बी ई आया हमारे पास, बी कहाँ से, यहाँ से और ई यहाँ तक है, तो बी से ई तक की जो नाप है हमारी वो अंडर रूट 9.3 है। इस तरह से हम इसको संख्या रेखा पर बनाते हैं।
आइए मैं इसको रचना भी लिखना सिखाती हूँ इसकी। क्या क्या है पहले दोबारा समझ लो हमने करा क्या क्या है। ये पहले हमने ए बी लाइन खींची थी, हमें बनाना था नाइन पॉइंट थ्री अंडर रूट का। नाइन पॉइंट थ्री की लाइन खींची, फिर एक लाइन इसको और बढ़ा दिया आगे सी तक। ए सी का मध्य बिंदु निकाला, वो ओ निकल आया। ओ ए को त्रिज्या मान के एक अर्धवृत्त बनाया। अब बी पर 90 डिग्री का कोण बनाया, जहाँ ये अर्धवृत्त को काटेगा वो डी बिंदु होगा। बी डी, बी को केंद्र मानकर बी डी त्रिज्या लेके हम एक चाप लगाएंगे। B E under root nine point three के इक्वल है। अब इसकी रचना लिख के बता रही हूँ आपको मैं। चलो इसकी अब रचना देखो कैसे लिखोगे। एक रेखा ए बी बराबर 9.3 सेंटीमीटर खींची, रेखा ए बी को आगे बढ़ाया जिससे बी सी बराबर एक सेंटीमीटर हो जाए। बी सी एक सेंटीमीटर तो टोटल ए सी हो गई, ए सी बराबर दस पॉइंट तीन सेंटीमीटर होगी। लंबार्धक द्वारा ए सी का मध्य बिंदु बनाया, ए सी का लंबार्धक बनाया तो मध्य बिंदु मिल जाएगा, ओ बिंदु है ये। ओ को केंद्र मानकर ओ ए त्रिज्या लेकर अर्धवृत्त बनाया। उसके बाद बी को केंद्र मानकर बी डी त्रिज्या लेकर एक चाप लगाई हमने। इससे पहले ये लिखो, बी पर 90 डिग्री का कोण बनाया, यह अर्धवृत्त को डी पर काटेगा। बी पर 90 डिग्री का कोण बनाया, यह अर्धवृत्त को डी पर काटेगा। बी को केंद्र मानकर बी डी त्रिज्या लेकर एक चाप लगाई, यह संख्या रेखा को ई पर काटेगी। तो अब बी डी और बी ई ये हो गए, बी डी भी अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री है और बी ई भी अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री है। तो हमारे पास बी ई आ गया, हमें ये निकालना था अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री। ये हमारा अभीष्ट रेखा है जो हमें चाहिए। इसी तरह से आपके पेज नंबर तेईस पर ये है अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव को ज्यामितीय रूप से हम कैसे बनाएंगे। तो यही है आपके अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव, ये आकृति one point one five under root three point five. ये पहले हमने ए बी खींच ली थ्री पॉइंट फाइव, फिर बी सी को वन आगे बढ़ाया तो ए सी हो गया, ए सी का हमने लंबार्धक बनाया ये ओ पे काटेगा और फिर इससे हम अर्धवृत्त बना लेंगे। बी पर नब्बे डिग्री का कोण बनाया हमने और ये अर्धवृत्त को यहाँ काटेगा डी पर। बी डी जो है वो रूट थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगी। अब जैसे मैंने तुम्हें ये क्वेश्चन नंबर फोर करवाया है, बिल्कुल सेम वैसे ही थ्री पॉइंट फाइव का आप करोगे, ये भी एग्ज़ाम में आपको आ सकता है। इसमें ये रचना साइड दी हुई है नीचे, मैंने लिखवा दिया आपको रचना। आपको कुछ समझ में ना आए तो इस रचना में से देख लेना, दोनों क्वेश्चन सेम है। ओके, thank you. अच्छे से प्रैक्टिस करना बेटा, इसकी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये।